शामली दिल्ली रेलवे मार्ग पर ट्रेन में लूट पार्ट करने वाले गैंग के तिन सदस्यों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया जो ट्रेन में हत्यार के बल पर लूट पार्ट किया करते थे तीनो शातिर लूटेरों ने 24 जनवरी को असारा रेलवे स्टेशन पर शामली से दिल्ले जा रही ट्रेन की बोगी में वारदात को अंजाम दिया था जहां पुलिस ने असारा रेलवे स्टेशन से आशू शोयब और राहूल उर्फकाला को गिरफतार कर जेल भेज दिया है वही इन लूटेरों के साथी रिजवान सितारा और खटा फरार होने में काम्याब रहा वही इन तीनों शाथी लूटेरों पर कई राज्यों में मुकद में दर्ज है गठना ये थी कि दिनांग 24 वटे 25 एक 2020 में असारा इस्टेशन पर चार लोगों ने तवंचे के बल पर एक बोगी ट्रेन 0-5 चबमर पर लूट लिया था जिसको दिनांग कल दिनांग 25 कल दिनांग 21 कल 22 को तीन अव्योगतों को विर्पतार किया गया जिनके पास उप्त गठना में चूरी का माल वा तमंचे बरावद हुए हैं और एक अव्योगत जिसका नाम रिजवान है रिजवान और काला अवासितारा वह भुट का दा व हमोके सव भ़राव ठनागे हैं